क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको तीन बाई तीन की एक टेबल गिवन है, जिसमें आपके तीन कॉलम है और तीन ही रो है। इसमें आपका एक लेटर मिसिंग है, ये आपको फाइंड आउट करना है। इसके लिए चार ऑप्शन है, ए बी सी डी आपको गिवन है। तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो कभी भी आपको letter series का क्वेश्चन मिले तो उसे हमें नंबर सीरीज में कन्वर्ट कर लेंगे। कहने का मतलब है ए को हम एक लिखेंगे और जेड को हमें छब्बीस लिखेंगे। इस प्रकार से हम लिखेंगे तो एफ ए कितने नंबर पर आता है, तो A B C D E F, तो एफ आपका छः नंबर पर आता है। इसी प्रकार से आई कितने नंबर पर आता है, तो आई आपका नौ नंबर पे आता है। इसी प्रकार से ओ आपका पंद्रह नंबर पर ही आता है। इसी प्रकार से ए आपका एक नंबर पर आता है, जे आपका दस नंबर पे आता है। इसके लिए आपको एक फॉर्मूला बता देता हूँ, ई जो टी। ई जो टी आपने पढ़ा होगा, तो ये किस नंबर पे आते हैं, पाँच, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस नंबर पर ही आते हैं। मतलब ई आपका पाँच नंबर पे आएगा, जे दस नंबर पे आएगा, ओ पंद्रह नंबर पे आएगा और टी आपका बीस नंबर पर और वाई आपका पच्चीस नंबर पे आएगा। इस प्रकार से आप अच्छे से काउंटिंग कर पाओगे। तो के कितने नंबर पर आएगा, आपका ग्यारह नंबर पर आएगा। इसी प्रकार से ई आपका पाँच नंबर पे आएगा, एम आपका तेरह नंबर पर आएगा। अब आपको बताना है क्वेश्चन चिन्ह वाली संख्या पर कौन सा नंबर आएगा। तो यहाँ पर ये हमारी फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो है और ये हमारी थर्ड रो है। तो फर्स्ट रो के अंदर ही पहली संख्या और ही दूसरी संख्या को आपस में जोड़ दें, मतलब छः प्लस नौ हम कर दें तो आपको कितना प्राप्त होगा, कितना प्राप्त होगा, छः प्लस नौ कितना होता है, तो ये आपका पंद्रह होता है। सिमिलर आगे चेक करते हैं तो एक प्लस दस करेंगे तो संख्या कितनी प्राप्त हो जाएगी, आपको ग्यारह प्राप्त हो जाएगी। सिमिलर नीचे भी करेंगे तो कितना करेंगे, पाँच प्लस तेरह करेंगे तो संख्या कितनी हो जाएगी आपकी, अठारह हो जाएगी। तो अठारह पर ही कौन सा नंबर आता है, तो अठारह पर हमारा आर नंबर आता है, क्योंकि आर एस टी, टी कितने पे आया, बीस आया, बीस पर आया, तो आर कितने पे आया, तो आर हमारा अठारह पर आया। तो मिसिंग लेटर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में गिवन है, तो बी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चयन करना है, इसके लिए आपको चार option A B C D given है। तो ए में आपका एक सौ चौवालीस लिखा हुआ है, बी में आपका एक सौ अड़सठ लिखा हुआ है, सी में आपका एक सौ छियानवे लिखा हुआ है, इसी प्रकार से डी में आपका दो सौ छप्पन लिखा हुआ है। तो इन्हें हम चेक करते हैं। तो एक सौ चौवालीस क्या होता है? एक सौ चौवालीस आपका बारह का स्क्वायर होता है। इसी प्रकार से एक सौ छियानवे क्या होता है? तो एक सौ छियानवे आपके कितने का स्क्वायर होता है? ये आपके चौदह का स्क्वायर होता है। इसी प्रकार से दो सौ छप्पन आपका क्या होता है? तो सोलह का स्क्वायर होता है। तो आपको एक से लेकर बीस तक के स्क्वायर आपको याद होने चाहिए। अगर याद है तो काफ़ी इजी वे से ये क्वेश्चन आपका सोल्व हो जाएगा। एक सौ अड़सठ किसका स्क्वायर होता है? तो अगर हम तेरह का स्क्वायर करें तो वन सिक्सटी नाइन आएगा, जबकि यहाँ पर एक सौ अड़सठ लिखा हुआ है, जो कि किसी संख्या का स्क्वायर नहीं होता है। तो ए ऑप्शन हमारा स्क्वायर फॉर्म में है, सी ऑप्शन भी स्क्वायर फॉर्म में है और डी ऑप्शन भी आपका स्क्वायर फॉर्म में है, जबकि बी ऑप्शन आपका स्क्वायर फॉर्म में नहीं है। तो बी यहाँ पर हमारा बेमेल विकल्प हो जाएगा।
नंबर सीरीज का आपका क्वेश्चन है पाँच छः नौ पंद्रह क्वेश्चन मार्क और उसके बाद में चालीस है। तो क्वेश्चन मार्क का आपको माइंड फाइंड आउट करना है A B C D option में से। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले हमें पाँच से छः पर जाना है, तो पाँच में एक जोड़ना पड़ेगा। इसी प्रकार से छः से नौ पर जाना है तो छः में तीन जोड़ोगे तो आप नौ पर पहुंच जाओगे। इसी प्रकार से नौ से पंद्रह पर जाना है तो हमें कितना जोड़ना पड़ेगा? छः जोड़ना पड़ेगा। अब पंद्रह से हमें क्वेश्चन मार्क पर जाना है तो यहाँ पर कितना जोड़ेंगे? तो इसके लिए हम प्रीवियस संख्याओं का एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले हमने एक जोड़ा है, उसके बाद में वन प्लस टू हमने जोड़ा है, उसके बाद में सिक्स बोले तो one plus two plus three हमने जोड़ा है। तो आगे कौन सी संख्या हम जोड़ेंगे? तो यहाँ पर one plus two plus three plus four जोड़ेंगे। तो इन चारों को आपस में जोड़ने पर हमें प्राप्त होता है, हमें यहाँ पर four plus seven plus two nine plus ten, मतलब हमें टेन जोड़ना पड़ेगा। तो पंद्रह में हम दस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? हमारा पच्चीस हो जाएगा। मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आएगा? हमारा पच्चीस आएगा। और आगे हमें कितना जोड़ना पड़ेगा? आगे हमें one plus two plus three plus four plus five तक हमें जोड़ना पड़ेगा। मतलब आगे हमें पंद्रह जोड़ना पड़ेगा। मतलब पच्चीस और पंद्रह कितने होते हैं? तो चालीस होते हैं। तो यहाँ से हमने वेरीफाई कर लिया कि हमारा पच्चीस आंसर है बिल्कुल सही है। एक बार वापस देख लेते हैं। पाँच से हमें छः पर जाना है, एक जोड़ना पड़ेगा। छः से नौ पर तीन जोड़ना पड़ेगा। नौ से पंद्रह पर हमें कितना जोड़ना पड़ेगा? यहाँ पर छः जोड़ना पड़ेगा। मतलब सबसे पहले हमने एक जोड़ा, उसके बाद में एक प्लस दो जोड़ा, उसके बाद में एक प्लस दो प्लस तीन जोड़ा, और आगे हमें एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार जोड़ेंगे। तो इन चारों को अगर आप जोड़ लेते हो तो हमें यहाँ पर दस जोड़ना पड़ेगा। तो पंद्रह प्लस दस कितना हो जाता है? ये हमारा पच्चीस हो जाता है, जो कि हमारा बी आंसर हो जाएगा, जिसमें हमें पच्चीस गिवन है।
क्वेश्चन है आपका, मोहित ने कहा कि यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है, इस लड़की का मोहित से क्या संबंध है, ये आपको बताना है। इसके लिए चार ऑप्शन भी यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं Mohit, M O H I T, Mohit की हम बात कर रहे हैं। मोहित क्या बोल रहा है, ये जो लड़की है, लड़की की यहाँ पर बात हो रही है, तो यहाँ पर इसे गर्ल हम लिख देते हैं। ये लड़की के लिए मोहित क्या बोल रहा है, मेरी माँ, जो मोहित की माँ है, मोहित की मदर हम बना देते हैं M O T H E R, mother हमने बना दी। मेरी यह लड़की मेरी माँ के पोते, तो माँ का पोता कौन होगा? माँ का पोता बोले तो मोहित का जो सन हो जाएगा वही पोता होगा, की पत्नी है। तो ये क्या है, जो लड़की है वो इसकी पत्नी है, यानी मोहित का जो लड़का है उसकी पत्नी वो गर्ल है, जिस लड़की को हमने इंगित किया है। तो लड़की का मोहित से क्या संबंध है, तो बेटे की पत्नी मोहित से किस प्रकार संबंधित होगी, ये इसका ससुर लगेगा। लड़की का मोहित क्या लगेगा, ससुर लगेगा। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन है, यदि माह की पाँच तारीख को मंगलवार है तो माह के तीसरे शुक्रवार के तीन दिन बाद कौन सी तिथि होगी, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले देखते हैं पाँच तारीख को क्या है आपका, ट्यूसडे बोले तो मंगलवार है। तो चार तारीख को क्या हो जाएगा आपका, चार तारीख का आपका मंडे हो जाएगा। तीन तारीख का आपका संडे हो जाएगा। इसी प्रकार से दो तारीख का आपका सैटरडे हो जाएगा और एक तारीख का आपका क्या हो जाएगा, आपका यहाँ पर फ्राइडे हो जाएगा। मतलब एक तारीख को कौन सा वार है? शुक्रवार है। तो यहाँ पर हमें तीसरे शुक्रवार पर जाना है। तो आप सभी जानते हैं जो वार होता है उसमें प्लस सात कर देते हैं तो वापिस वही वार आ जाता है, क्योंकि सप्ताह में कितने दिन होते हैं? सात दिन होते हैं। तो इस प्रकार से एक प्लस सात किया तो हमें दूसरे शुक्रवार पर पहुंच गए। हमें यहाँ पर तीसरे शुक्रवार पर पहुंचना है तो वापस हम सात जोड़ेंगे तो तीसरे शुक्रवार पर पहुंच जाएंगे। तो तारीख कितनी हो जाएगी आपकी? सात दूनी चौदह और एक पंद्रह। तो पंद्रह तारीख को क्या आ गया आपका? शुक्रवार आ गया। उसके आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि तीन दिन बाद कौन सी तिथि होगी? तो पाँच के बाद पंद्रह के बाद में तीन दिन और जोड़ देंगे तो आपकी तारीख कितनी हो जाएगी? अठारह हो जाएगी। और अठारह तारीख के बाद पूछा गया है कि कौन सी तिथि होगी, तो अठारह के बाद कौन सी तारीख आती है? उन्नीस तारीख आती है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।